Hello guys, in this video हम बात करेंगे सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो आपको science सब्जेक्ट में पूछे जाते हैं। आप इन क्वेश्चंस को रिवाइज कीजिए, इन क्वेश्चंस को याद कीजिए और डेफिनेटली ये क्वेश्चंस आपके किसी न किसी एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। ये बहुत कॉमन क्वेश्चंस हैं और ये आपके स्कोर को बढ़ा सकते हैं। So please like this video and subscribe this YouTube channel. चलिए स्टार्ट करते हैं। आपसे पूछा जाता है जो सेविंग मिरर है उसमें कौन से टाइप का मिरर यूज होता है। आप याद रखें, जिस मिरर में हमें चीज़ों को बड़ा बड़ा देखना होता है तो उसमें हम मिरर के केस में कॉनकेव यूज करते हैं और लेंस के केस में कॉन्वेक्स यूज करते हैं। सो, जहाँ पे सेविंग मिरर है उसमें हम कॉनकेव यूज करते हैं और डॉक्टर मैग्निफिकेशन, अगर जब डॉक्टर डेंटिस्ट होते हैं वो हमारे जब दांतों को देखते हैं तो वो बड़े साइज में देखते हैं, उसके लिए जो मिरर यूज करते हैं वो कॉनकेव मिरर होता है। जैसे मैंने बताया आपको किसी भी चीज़ को इनलार्ज करने के लिए कॉनकेव मिरर यूज करेंगे। और जैसे कि व्हीकल मिरर के बारे में पूछा जाए तो उसमें कॉन्वेक्स मिरर यूज होता है। प्रोजेक्टर जो होता है उसमें भी कॉन्वेक्स मिरर यूज होता है। नेक्स्ट आपसे पूछा जाता है कि जब मीडियम चेंज होता है, अगर रियर टू डेंसर मीडियम है तो जो चेंज होगा वो टुवर्ड्स नॉर्मल होगा और रेयर टू डेंसर में अवे फ्रॉम नॉर्मल होगा। आप इसे लर्न रखें क्योंकि ये अक्सर आपसे पूछा जाता है एग्जाम्स में। आपसे refractive index की यूनिट पूछी जाती है जिसकी कोई भी यूनिट नहीं होती है। आपको पावर ऑफ लेंस पूछा जाता है कि यूनिट क्या है, तो आप याद रखिए डायोप्टर इसकी यूनिट है। जब इसकी पॉजिटिव वैल्यू होती है, जब आपका पॉजिटिव वैल्यू है तो उसमें कॉन्वेक्स लेंस यूज होता है और वो कन्वर्जेंट होते हैं, सभी एक ही पॉइंट पे मिलती हैं। और जो नेगेटिव वैल्यू होगा तो वो कॉनकेव लेंस होगा और वो डाइवर्जेंट होगा। इसके साथ आप इसे लर्न कर सकते हैं, जब पॉजिटिव होगा तो कॉन्वेक्स यूज हो रहा है, जो कॉन्वेक्स लेंस होता है वो आपको इनलार्ज करेगा और जो माइनस है वो रिड्यूस करेगा। तो आप इसे या, याद रखें, जो भी कॉनकेव मिरर में जो चीज़ें होंगी वो कॉन्वेक्स मिरर लेंस के साथ सेम होगी। और जो मीटर की यूनिट की बात की जाए तो पीको की वैल्यू आपसे पूछी जाती है जिसकी ten raise power minus twelve होती है और फेमटो इसकी value ten raise power minus fifteen होती है। और एक आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कन्वर्जन कैसे करते हैं, डिग्री का सेल्सियस में, कैल्विन में, इनमें कन्वर्जन कैसे है। C upon five is equals to Fahrenheit minus thirty two upon nine is equals to Kelvin minus two seventy three upon five. आप इसमें एक चीज ऐड कर सकते हैं, जो लेंस होता है, अगर कॉनकेव मिरर है तो उसकी सिमिलरिटी आपको कॉन्वेक्स लेंस में देखने को मिलेंगी, और जो कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स का अगर मिरर है उसकी सिमिलरिटी आपको कॉनकेव लेंस में नजर आएंगी। तो आप इन्हें थोड़ा सा लर्न कर सकते हैं और ये आपको हेल्प करेंगे आपके एग्जाम में स्कोर करने के लिए। Thank you for watching this video and giving your precious time. Please hit the like button, also subscribe this YouTube channel. Thank you again.